प्यारे बच्चों, इंग्लिश वाले महेश सर की क्लास में आपका वेलकम है। ट्वेल्थ क्लास की इंग्लिश की पहली बुक Flamingo का चैप्टर नंबर फाइव indigo. हमेशा की तरह से वेरी शॉर्ट summary, यानी एक छोटा सा आंसर, इससे आप अपना काम चला सकते हो। इसके अलावा हमेशा की तरह से इस चैप्टर में से ओनली वन आंसर, कैसा भी क्वेश्चन आए आप इसे लिख करके अपना काम चला सकते हो, क्योंकि इसमें मैंने सारे फैक्ट डाल दिए। एक्चुअली होता क्या है कि आप जो आंसर लिखते हो ना, एग्जामिनर उसको सरसरी दृष्टि से चेक करता है। अब इसमें फैक्ट कहाँ है, देखो इसमें शेयर क्रॉपर्स वर्ड आ गया, ठीक है, और इधर आ गया ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स, 15% शेयर क्रॉपिंग है ना, 15%, 25% नॉन वायलेंस, सत्याग्रह, इस तरह के वर्ड आए। टीचर ने चेक किया और मार्क्स दे दिए, ठीक है। अब ये बताने से पहले पहले इसकी शॉर्ट summary देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए, indigo जिसका अर्थ होता है नील, नील की खेती, यानी पुराने जमाने में नील की भी खेती होती थी, जो हम कपड़ों में लगाते हैं ना, ये खेतों में उगती थी। तो चैप्टर का नाम है नील indigo. इस चैप्टर को लिखा है लुइस फिशर ने, जो एक प्रसिद्ध अमेरिकी पत्रकार थे। हालांकि एक गोरे व्यक्ति थे, लेकिन गांधी जी के बहुत बड़े फैन थे। इनके दिमाग में क्वेश्चन आया कि यार एक नॉर्मल सा व्यक्ति इतना फेमस कैसे हो गया, इतना पॉपुलर कैसे हो गया। तो ये लुइस फिशर गांधी जी के आश्रम में साबरमती कई बार आए, उनके कई इंटरव्यू किए, उनसे बातचीत की और ये पता लगाने की कोशिश की कि गांधी जी का काम करने का तरीका क्या था या इस व्यक्ति ने ऐसा क्या किया कि इतना पॉपुलर हो गया। और जो इंटरव्यू थे उन्होंने, उन इंटरव्यू पर उन्होंने एक बुक लिखी, लाइफ ऑफ महात्मा गांधी। ये जो चैप्टर है indigo, ये उसी में से एक्सट्रैक्ट किया गया है, लिया गया है। तो पहले इसका वेरी शॉर्ट आंसर देख लो। दिस एपिसोड, यह घटना कौन सी, चंपारण वाली, या यह स्टोरी कर दो, चैप्टर कर दो, टेल्स बताता है about the method of Gandhi ji working against the British. तो ये जो एपिसोड है ये गांधी जी का अंग्रेजों के विरुद्ध काम करने के तरीके को बताता है। इन चंपारण, जो कि बिहार का एक डिस्ट्रिक्ट है, तो चंपारण में ही डिफीटेड, उसने हराया था द ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स, अंग्रेज जमींदारों को, on the matter of indigo share cropping, नील की जो बटाईदारी किसानी खेती थी उसके संबंध में, with the power of non violence and satyagraha, satyagraha और अहिंसा की शक्ति से। तो उन्होंने बिहार के चंपारण में अहिंसा और सत्याग्रह की ताकत से ब्रिटिश जमींदारों को indigo शेयर क्रॉपिंग के मैटर पे हरा, हरा दिया था। अब indigo शेयर क्रॉपिंग क्या होती है, अभी मैं इसकी हिंदी में summary बताऊंगा। तो देखिए, चैप्टर की शुरुआत ऐसे होती है। इसमें जो घटना है वो है नाइनटीन उन्नीस सौ सत्रह की, यानी कि जैसा कि गांधी जी ने लुइस फिशर को बताया कि चंपारण में क्या हुआ, तो 1917 की बात है। और एक मजेदार बात और बताऊं, 1917 तक गांधी जी कोई बहुत फेमस व्यक्ति नहीं थे। इन्होंने सिर्फ एक ही बढ़िया काम किया था, थोड़ा सा पॉपुलर काम था कि साउथ अफ्रीका में अंग्रेजों से लड़के आए थे, तो थोड़ी पहचान थी। तो ये दूसरी तीसरी पंक्ति के नेता थे। अब होता क्या है कि बिहार का एक किसान चंपारण चंपारण जिले का, जिसका नाम था राजकुमार शुक्ला, राजकुमार शुक्ला का अनपढ़ सा किसान गांधी जी से कई बार मिला। किस चक्कर में? वहां पर जो अंग्रेज अत्याचार कर रहे थे, जो indigo शेयर क्रॉपिंग का मैटर था, इसको लेकर के। अब हुआ क्या यार, किसी ने बोल दिया तू गांधी से मिल, बहुत जिद्दी आदमी है, और सच में जिद्दी आदमी था। हालांकि ये शॉर्ट summary वाला है, आठ दस मिनट में कराना है, कभी स्पेशल बताऊंगा कि मैं भी गांधी को लाइक करता हूँ। मतलब मेरे भी कभी चुल मची थी कि यार इस, इस आदमी में ऐसा है क्या जो नोट पे छपता है, बापू राष्ट्र, मतलब राष्ट्रपिता, लोग तो बहुत हुए लेकिन राष्ट्रपिता बहुत बड़ी बात है। तो मैंने उनकी एक बुक है मेरे सत्य के साथ प्रयोग की कहानी, वो मुझे आठ दस साल पहले पढ़ने को मिली। शुरुआत बड़ी अच्छी से हुई लेकिन बाद में बहुत बोरिंग हो गई। क्यों? उसमें काम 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 था। तो हाँ, निष्कर्ष बता दो चलो यार, फिर बाद में कौन कहाँ ध्यान रहेगा। निष्कर्ष इन दो लाइनों में आप समझ जाना। एक तो उस, उस व्यक्ति ने एक ही लाइफ में, एक ही जिंदगी में इतना काम कर दिया कि हम तुम पाँच छह जिंदगियों में करें, यानी उसने सिर्फ काम काम किया था, इसलिए तो बुक बोरिंग थी। मैं उससे मिला, मैं वहाँ गया, मैंने ये आंदोलन किया, ये हुआ, ये हुआ, साउथ अफ्रीका, वहाँ वहाँ, पूरी जर्नी है और उसमें काम है। और सारा काम पता है किसके लिए? खुद के लिए नहीं है, दूसरों के लिए है। जिद्दी आदमी था, दूसरे क्या जिद्दी था वो कि यार इस मसले पे अड़ गया तो अड़ ही गया, और वो भी अहिंसा के साथ। उसके लिए मैं बच्चों को एग्जाम्पल भी देता हूँ क्लास में, कई बार आप भी सुनो, चलो कोई बात नहीं, थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा, मुझे पता है एग्जाम है तुम्हारा, पर सुन लो यार, बड़ी चीज़ सुन लिया करो। जैसे माना कि मैं, मैं टीचर हूँ, मैं क्लास में पढ़ा रहा हूँ, अब गांधी जी यहाँ से गुजर के जा रहे हैं, अब मैं थोड़ा सा ऐसे ऐसे डांस कर रहा हूँ ना, तो गांधी जी ने कहा एक्सक्यूज मी सर, हाँ बोल सर, आप टीचर तो ठीक है, पढ़ा भी ठीक रहे हैं, लेकिन आप ऐसे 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 क्यों कर रहे हैं? एक टीचर का मैनर होता है, ऐसे रहिए थोड़े सभ्यता से। तो टीचर के अंदर एक घमंड होता ही है, क्योंकि वो सुप्रीम स्टेट में होते हैं, बच्चे नीचे बैठे हैं, क्लास में चल रही है, छड़ी है हाथ में, तो क्यों दबेगा। अब गांधी ने कहा सर आप ठीक से खड़े हो जाइए, ठीक से मतलब आपका मैं ये बॉडी लैंग्वेज सुधार लीजिए जिसमें हिल रहा हूँ ना। अच्छा तू सिखाएगा मुझे? मैंने कहा चल भाग भाग। वो बेचारे भाग गए। अगले दिन फिर आए, एक्सक्यूज मी सर, तू फिर आ गया यार, मुझे गुस्सा आएगा। तो मैंने दो तीन बच्चों से कहा ए खड़े हो, इसको बाहर, इसको बाहर करो। मैंने तो कहा बाहर करने के लिए, अब टीचर ने मतलब भगवान ने आदेश दे दिया, बच्चे गए और उसको धक्का मार दिया बेचारे को। गांधी जी गिर गए, उनके चोट वोट आ गई, ऐसे सर फूट गया, वो सीधे हॉस्पिटल गए, पट्टी कराई। और तीसरे दिन फिर आ गए, एक्सक्यूज मी सर, आप, आपकी बॉडी लैंग्वेज ठीक नहीं है। अब बताओ मैं अपना माथा पीट लूंगा कि ये व्यक्ति मतलब सब कुछ लग गई, सब कुछ हो गया, इसकी पिटाई कर दी, फिर भी आ गया, तो मुझे अपने आप पे शर्म आ जाएगी, क्योंकि लड़ तो रहा नहीं है, वो रिक्वेस्ट ही कर रहा है, और मैंने उस पर हिंसा का प्रयोग भी कर लिया, फिर भी बेचारा एक निवेदन कर रहा है। तो बताओ इस दुनिया का ऐसा कौन हरामी व्यक्ति होगा जो नहीं मानेगा। तो फिर मैं सुधर ही जाऊंगा उसकी दया, अरे यार ठीक है। यहां से आगे एक पॉइंट और भी है, फिर तो मजा ही आ जाएगा, फिर आप गांधी, फिर आपके समझ में आ जाएगा गांधी क्या था। अगर मैं फिर भी नहीं सुधरा, मैं कुछ ज़्यादा ही घमंडी आदमी हूँ, अपने ईगो को लेकर बैठा हूँ, तेरी बात नहीं मानूंगा, तो गांधी जी अपने घर जाएंगे और बोल देंगे मुझे सात दिन का उपवास करना है। और वो सीधा ईश्वर से कांटेक्ट करते हैं कि हे ईश्वर मुझे और शुद्ध करो, मेरी आत्मा को और पवित्र करो। मैं ऐसा, ऐसा क्यों था कि वो टीचर अभी सही नहीं हुआ, मैंने उससे इतना निवेदन किया है ना, उन्होंने मुझे मारा, मैं पिट लिया, फिर भी मैं अपनी जगह पर सही हूँ, वो अब क्यों नहीं हुआ? मतलब अपने अपनी आत्मा को क्लेश देते हैं वो भूखा रह करके, बहुत उपवास किया उन्होंने, यही सत्याग्रह था।
अब बताओ, था ना एक हीरो व्यक्ति। हाँ, ये अलग बात है कि आजकल की युवा पीढ़ी बस आओ ये टकला वकला कुछ ही बोल दिया, वैसे ही बोल देते हैं यार, पहले समझो तो सही कोई व्यक्ति क्या था यार। और दुनिया फ्री में नंबर नहीं देती, ध्यान रखना। अगर कोई व्यक्ति किसी पोजीशन पे है, उसका इतना नाम है ना, तो कुछ तो उसने किया होगा, बस ऐसे मान लिया करो, मत पढ़ो, ठीक है। तो हाँ, बात कहाँ चल रही थी, मैं तो भूल ही गया यार। चलो summary पे आते हैं। तो राजकुमार शुक्ला से, से किसी ने बोल दिया गांधी से मिल, जैसे मैंने बता दिया जिद्दी व्यक्ति है, हटेगा नहीं पीछे, तो उसके पीछे लग गए। जहाँ भी गांधी जाते वहाँ उनके पीछे पीछे जाते और रिक्वेस्ट करते कि सर चंपारण में आइए, हमारी कुछ प्रॉब्लम है किसानों की। अब गांधी उसको टरकाते, लेकिन उसकी एक दृढ़ प्रतिज्ञा दे करके, उसकी टेनिसिटी देख करके गांधी जी प्रभावित हुए और उसको एक डेट दे दी कि फला फला डेट को मैं कलकत्ता आऊँगा, कलकत्ता आऊँगा, तू वहाँ आ जाना। वहाँ पे वो गए, वो दोनों साथ पटना गए। सबसे पहले जो हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पहले राष्ट्रपति थे ना, उनके घर, वो बहुत फेमस वकील थे, लेकिन वहाँ पे वो राजेंद्र प्रसाद नहीं मिले और उनके नौकरों ने उनको अछूत समझा, छोड़ो। अब फिर वहाँ से गए मुजफ्फरपुर और जो वकील किसानों का केस लड़ रहे थे उनसे सारी जानकारी ली और उनको फटकार भी लगाई ज़्यादा फीस लेने के लिए। वहाँ पे जे बी कृपलानी थे, कोई प्रोफेसर, उनके घर पे रुके, सारी बातें हो गई। अरे यार मैं बताना भूल गया मुद्दा क्या था, ये समझ लो। बिहार के चंपारण में जितनी भी जमीन थी ना, चंपारण डिस्ट्रिक्ट में, उस पर ब्रिटिश लैंडलॉर्ड अंग्रेज जमींदारों का अधिकार था, यानी उनकी थी वो जमीन, और वो अपनी जमीन को बटाई पे देते थे, हिस्से पे देते थे भारतीय किसानों को, मजदूरों को। अब एक समझौता था जो लंबे समय से चल रहा था कि जितनी भी जमीन है ना, जो जैसे माना टोटल जमीन इतनी है, तो इसके लगभग पंद्रह परसेंट भाग पर, या तीन बटा बीस, पंद्रह परसेंट होता है, तीन ब-, एक मिनट यार, कुछ ज़्यादा फास्ट नहीं चलता क्या मैं, तीन बटा बीस भाग या पंद्रह परसेंट भाग पर indigo उगानी पड़ेगी, नील उगानी पड़ेगी। नील वही जो हम कपड़ों में देते हैं, अब तो सिंथेटिक आ गई है। ये इसकी खेती होती थी और ये महंगी बिकती थी। तो अंग्रेज जमींदार कहते थे किसानों से कि भाई तुम इस indigo को इतनी जमीन पे तो उगाओगे ही, जमीन तो हमारी है पर इतने, और उसको किराए के रूप में हमको दोगे क्योंकि महंगी बिकती है। अब हुआ क्या कि ये चीज़ जो मैंने बताई ये लंबी अवधि के समझौते के अनुसार चल रही थी काफ़ी समय से। इसी बीच क्या हुआ कि जर्मनी में सिंथेटिक indigo, सिंथेटिक मतलब कृत्रिम, एक मिनट कितना फास्ट चलता हूं मैं यार, कृत्रिम नील का आविष्कार कर लिया जर्मनी देश ने, और अंग्रेज जमींदारों को पता चल गया, किसानों को, भोले वालों को क्या पता चला क्या इन्वेंशन हो रही है। अब जब उनको पता चल गया कि अब वहां कृत्रिम नील बन गई है, तो जो किसान पंद्रह परसेंट देने वाले हैं ना नील, इसकी कीमत तो कुछ रही नहीं, जो चीज़ फैक्ट्री में बन रही है वो तो बहुत सस्ती हो जाएगी ना, फिर खेतों में क्या मतलब है, तो खेतों की जो नील है वो सस्ती हो गई। अब अंग्रेज जमींदारों ने चालाकी से क्या किया, इन किसानों को बुला के कहा भैया ऐसा करो तुम ही उगा लो नील वील पंद्रह परसेंट पर, हमको तो तुम पैसा दे दो, मतलब पंद्रह परसेंट जमीन पर जितने नील होगी ना उसके बदले पैसा दे दो हमको तो। अब किसानों ने भोले वाले बेचारों ने पैसा दे दिया, पैसा दे के बाद में पता चला कि जो उन्होंने तो पैसा ले लिया और जो अब नील बची किसानों के पास उसकी तो कोई कीमत ही नहीं है क्योंकि कृत्रिम नील बन गई। अब वो कह रहे हैं हमारा पैसा दो, हम तो बर्बाद हो गए और क्या खाएंगे, ठीक है। तो ये था मैटर। इस मैटर पे गांधी जी वहां पे गए। अब शॉर्ट शॉर्ट लंबी बात क्या बताऊं आपको, ये तो मैटर बता दिया। कैसे सुलझाया, तो देखो गांधी हटने वाला व्यक्ति तो है नहीं कि भाई ये गवर्नर से डल जाए और लेफ्टिनेंट गवर्नर से, तो वहाँ ब्रिटिश कमिश्नर, कमिश्नर से मिले, इनका जो एसोसिएशन, एसोसिएशन था उसके प्रेसिडेंट से मिले, लेफ्टिनेंट गवर्नर से मिले, सब ने किसी भगाया तू जा यहाँ से, कहाँ से आ गया, लेकिन हटा नहीं, गांधी हट नहीं सकता। एग्जाम्पल बता दिया, तीन बार मेरी क्लास में आ गया ना, <laughs> हटेगा नहीं गांधी, नहीं हटे तो गांधी जीते। अंत में एक कमेटी बनी जिसमें, अ, ज-, सॉरी किसानों की तरफ से गांधी जी थे और एक ब्रिटिश गवर्नर, मतलब ऐसे ब्रिटिश लैंडलॉर्ड एसोसिएशन का कोई मेंबर था जमींदारों की तरफ से, ये दो तीन व्यक्ति थे और पच्चीस परसेंट पे एग्रीमेंट हो गया, यानी कि अंग्रेज जमींदारों को पच्चीस परसेंट पैसा तो लौटाना पड़ा, पूरा तो नहीं दिया खैर पच्चीस, पर यही बहुत बड़ी बात थी क्योंकि पहली बार इंडिया में भारतीयों की जीत हुई थी। तो किसानों को पता चला कि हमारे साथ कोई है, हम जीत सकते हैं। कहने का मतलब है कि स्व-, आ, गुलाम भारत में पहली बार नॉन वायलेंस और सत्याग्रह की जीत हुई थी, एक बहुत बड़ी टर्निंग पॉइंट था ये। तो ये तो है इसमें घटना। अब ये थोड़े से एक और बहुत मजेदार बात बताऊं, जब मैं चैप्टर पार्ट क्लास में पढ़ाता हूं तब भी कहता हूं, ये चैप्टर ही खत्म नहीं हुआ, फिर आगे चला, फिर आगे गांधी ने क्या किया, अब आगे गांधी ने किया वो गांधी है। अब कोई तो क्या होता कि भाई मैं इस डिस्प्यूट को सुलझाने गया, पच्चीस परसेंट पैसा मिल गया, चलो अपने घर। एक और बात, गांधी जी दो चार दिन के लिए गए थे, महीनों लग गए थे वहां पे, हटता नहीं है गांधी, हटेगा नहीं, पीछे ध्यान रखना, जिद्दी आदमी है। तो अब भाई समझौता हो गया, चलो अपने घर, लेकिन नहीं, गांधी जी को पता है कि पच्चीस परसेंट जो पैसा मिल गया ना, इनसे इनकी गबी-, गरीबी दूर नहीं होने वाली है, समझ रहे हो ना। जैसे कि हमारी सरकार हमको हल्ला कर दे कि आपको हजार हजार रुपये बांटे जा रहे हैं, ओ हजार रुपये, पता नहीं, अरे हजार रुपये से क्या हो जाएगा, जिंदगी चल जाएगी क्या। उनको मतलब पढ़ना सिखा दो, उनको मजबूत बना दो, उनके अंदर कोई स्किल डाल दो। तो गांधी जी ने स्किल डाली, स्किल तो क्या डाली, कुछ स्कूल खुलवाए वहाँ पे, अपने आश्रम से कुछ लोगों को बुला लिया, स-, स्वच्छता का प-, सबक सिखाया कि तुम स्वच्छ रहो, और, अ, बीमारियों को दूर किया, मतलब ऐसे काफ़ी सारे काम किए, क्लीन लाइन पे काम किया, ठीक है, वो सारे च-, उसमें आ जाएंगे आंसर में। तो गांधी जी जानते थे कि सिर्फ पैसा लौटाने से, पैसा मिलने से कुछ नहीं होगा, इनको पढ़ा दो, अपने पैरों पे खड़ा कर दो। तो ये गांधी के तरीके थे, इसलिए गांधी था वो, ठीक है। तो ये हो गया इसका, ठीक है। अब इसकी वो देख लेते हैं वन। वैसे मैं सोच रहा था जल्दी निपट जाए, पर टाइम कोई दिक्कत नहीं है, चलो इसका अर्थ कर लेते हैं। तो Rajkumar Shukla a poor and illiterate peasant, Rajkumar Shukla जो एक गरीब और अनपढ़ किसान था, इन इंसिस्टेड ने आग्रह किया था। अब ये वर्ड देखो थोड़े आपको, जैसे आप चाहो तो Rajkumar Shukla was a poor and, अ, जैसे पुअर पीसेंट ही कर दो और पीसेंट से फार्मर कर दो, Rajkumar Shukla was a poor farmer, सरल होगी लाइन। लेकिन Rajkumar Shukla was a poor and illiterate peasant, अनपढ़ किसान था, इलिटरेट लिखोगे पीसेंट लिखोगे तो ज़्यादा नंबर मिलेंगे, एग्जाम में प्रभावित होगा। तो जितनी मेहनत करोगे, हमारे कहावत है जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा होगा, गुड़ जितना गुड़ डालोगे उतना, जितनी शक्कर डालोगे उतना मीठा होगा। तो जितनी आप इसमें क्वालिटी बढ़ाओगे उतने ज़्यादा नंबर मिलेंगे।
तो राजकुमार शुक्ला, लेकिन आप छेड़छाड़ी कर सकते हो कैसे? Rajkumar Shukla was a poor farmer, हो गया। ये समझ ही तो मैं तुम्हारे अंदर लाना चाहता हूँ कि तुम छेड़छाड़ी करना सीखो, ये बदल सकते हैं, वर्ड बदल सकते हैं, लाइन बदल सकती है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो राजकुमार शुक्ला जो गरीब और अनपढ़ किसान था, ने इंसिस्टेड, आग्रह किया। अब देखो इंसिस्टेड आपसे याद नहीं हो रहा तो रिक्वेस्ट किया, गांधी से निवेदन किया। सो मेनी टाइम्स, इतनी बार, that Gandhi ji had to go to Champaran, कि गांधी जी को चंपारण जाना पड़ा, to help the poor share croppers, गरीब, गरीब किसानों की मदद के लिए। शेयर क्रॉपर मतलब बटाई पे काम करने वाले किसान, हिस्से पे काम करने वाले किसान शेयर क्रॉपर्स हो गए। तो ये पता है किसका आंसर है कि गांधी जी चंपारण क्यों गए? क्योंकि राजकुमार शुक्ला ने बार बार पीछा किया, इतनी बार कहा, इतनी जिद की कि गांधी जी को मानना पड़ा। और फिर ये भी आ गया कि शेयर क्रॉपर्स की मदद के लिए। अगला है the share croppers wanted their money back. अब देखो इस पे मैं खुद मेरी तारीफ कर लूँ थोड़ी सी, इतनी सारी रामायण, रामायण वर्ड बोलता हूँ तो बहुत से कमेंट करते हैं सर रामायण ऐसे पता नहीं क्यों, छोड़ो, इतनी सारी बात को रामायण ने इतनी सारी बात को कैसे बोल दिया। The share croppers wanted their money back, जो शेयर क्रॉपर थे, जो किसान थे ना, वो अपना धन वापस चाहते थे, विच जो कि द ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स, जो कि ब्रिटिश जमींदारों ने ग्रैब्ड हड़प लिया था, देम उनसे, कनिंगली चालाकी से, on the name of twenty fifteen percent share cropping, पंद्रह परसेंट शेयर क्रॉपिंग के नाम पर जो समझौता था ना वो, ड्यू टू सिंथेटिक indigo, कृत्रिम नील के चक्कर में, जब कृत्रिम नील का आविष्कार हो गया तो पंद्रह परसेंट का जो उनका एक एग्रीमेंट था उसके नाम पर चालाकी से उन्होंने उनसे पैसा हड़प लिया। ये सारी बात इसी में आ गई, क्या डिस्प्यूट था। ये कला एक। Gandhi took help some famous lawyers, Gandhi ji ने कुछ प्रसिद्ध वकीलों की सलाह ली, मदद ली, लाइक राजेंद्र प्रसाद। अब देखो राजेंद्र प्रसाद जानबूझ के ठूसा है मैंने इसमें, एक नाम तो दे दो कम से कम, ताकि उसको ऐसा लगे हाँ सब ठीक चल रहा है। The British officers and share croppers threatened, तो ब्रिटिश जमींदार, ब्रिटिश ऑफिसर्स ने और शेयर क्रॉपर्स ने, ओ शेयर क्रॉपर्स नहीं यार यहाँ पे गलत लिख गया, लैंडलॉर्ड्स आएगा, शेयर क्रॉपर क्यों धमकाएंगे, एंड द लैंडलॉर्ड्स, ठीक है। तो ब्रिटिश ऑफिसर्स ने और जमींदारों ने थ्रेटन्ड हिम, उसको धमकाया, but he, but he won the battle, लेकिन उसने लड़ाई को जीत लिया, with the help of satyagraha non violence, satyagraha और नॉन वायलेंस, सत्याग्रह अहिंसा की मदद से, नॉन वायलेंस होती है अहिंसा। The British landlords had to return, British जमींदारों को लौटाना पड़ा 25% मनी टू द पीसेंट्स, किसानों को 25% धन। ये सारे पार्ट की summary आ गई इसमें। फिर जो पीछे किया वहां पे रुक के वो भी मैंने डाल दिया। अपार्ट फ्रॉम दिस, इसके अलावा, अपार्ट फ्रॉम दिस का होता है इसके अलावा, गांधी डिड, गांधी जी ने किया a lot of social services, Gandhi ji ने बहुत सारी, अ, सामाजिक सेवाएं की, देयर वहां पे, लाइक जैसे कि रनिंग स्कूल, स्कूल चलाई, टीचिंग क्लीनलाइनेस, स्वच्छता का सबक सिखाया, एंड हेल्थ इश्यूज और स्वास्थ्य के मुद्दों पे काम किया। तो लो हो गया सारा चैप्टर, सारी बातें आ गई, ठीक है। जो जो उस पार्ट में मेन मेन मुद्दे थे सब के सब आ गए, पंद्रह परसेंट, पच्चीस परसेंट, क्लीनलाइनेस, स्कूल वगैरह सब कुछ दिख रहा है, ठीक है। तो ये तो नहीं कहता कि भाई टीचर अलग अलग तरह के हैं, लेकिन अब आप मुझसे ऐसे अपेक्षा करते हो कि ये चीज़ों को सरल करते हैं, तो उस चक्कर मुझे करना पड़ रहा है, वरना मैं भी ऐसा टीचर नहीं हूँ। ये तो आपके लिए मैंने जुगाड़ बनाया है, वरना भाई जैसा क्वेश्चन आया अगर ऐसा आंसर लिखोगे तो पूरे चांस है कि फुल मिलेंगे, इससे आप अपना काम चला रहे हो। ऐसा नहीं हो सकता कि जीरो मिले बजाय छोड़ने के, बजाय गलत लिखने के, ठीक है। तो आप इसको नोट कर लेना। Okay bye.